बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। आज हम बनाने जा रहे हैं healthy fruit and vegetable juice. उसके लिए मैंने जो चीज़ें ली हैं वो ये हैं। गाजर है मेरे पास, सेब है और कीनू है। तीन चीज़ों से हम जूस बनाएंगे। एक जूसर ले लें। सबसे पहले मैं गाजरों को पील करूँगी। गाजरों को धोने के बाद उनको पील कर लें, छी अच्छी तरह से छील लें। कीनू को मैं साबुत डालूँगी और सेब को साबुत डालूँगी। सेब काटने की ज़रूरत नहीं होती है इस जूसर में। बहुत अच्छा जूस है, फ्रेश होता है, बहुत हेल्दी होता है बालों के लिए, स्किन के लिए। विटामिन सी भी है इसमें ऑरेंज के साथ साथ। मैं क्रुप्स का जूसर यूज़ कर रही हूँ। इसमें बहुत अच्छा जूस बनता है और इसमें आपको सेब को, कीनू को काटने की भी ज़रूरत नहीं होती, एज it is पूरे पूरे फ्रूट्स डलते हैं। बहुत अच्छा जूस निकलता है, छानने की भी ज़रूरत नहीं होती। इसमें जग एक है, उसके साथ वो ख़ुद सेपरेट झाग हो जाते हैं और फिर आप इस तरह से जूस बनाएं और जूस पिएं। अफ्तार में भी बहुत अच्छा लगता है ऑरेंज और कैरेट का जूस। सबसे पहले मशीन को सेट कर लें, उसके बाद आखिर में प्लग लगाया करें। इस जग को लगा दूंगी मैं। अब जूस इसमें आएगा जग के अंदर। बहुत इजी और क्विक बन जाता है जूस। फ्रेश जूस पीने से स्किन अच्छी होती है, बाल अच्छे होते हैं और बच्चों के लिए भी बहुत अच्छा है। मैंने ऑर्गेनिक कैरेट्स ली हैं, गाजरें मिल जाती हैं कॉस्को में ऑर्गेनिक, उनसे जूस भी बहुत अच्छा बनता है और अगर आपको मीठा बनाना है हलवा वगैरह तो बहुत मीठा अच्छा बनता है हलवा। जूस हमारा रेडी है। अब इस जग में आप देख रहे होंगे झाग अलग हो जाएंगे और जूस अलग क्लियर निकल आएगा। इसमें आपको छानने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। आपको जूस की रेसिपी कैसी लगी कमेंट सेक्शन में बताइएगा। अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Thank you.